तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए थर्ड सेमेस्टर के होम साइंस यानी grah vigyan के पूरे के पूरे मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में हमारी जितनी भी छात्राएँ हैं उनका जो एग्जाम है, परीक्षा है, होने वाला है या फिर जब भी होगा, उनको आज की इस वीडियो को ज़रूर देखना चाहिए। उनको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। सबसे पहले आपको पता चलेगा कि जब भी आपकी परीक्षा बी ए थर्ड सेमेस्टर की होगी तो आपका पेपर आएगा होम साइंस का, वो आपको कैसा दिखेगा, उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो बार-बार परीक्षा में पूछे ही जा रहे हैं और इस बार भी आएंगे, ठीक है। तो इन सभी के बारे में आपको जानकारी मिलेगी, तो वीडियो को कंप्लीट देखते रहिएगा। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है जो कि आप लोगों के लिए हमेशा सही जानकारी समय रहते प्रोवाइड करते हैं और आपको बहुत सारी जानकारी मिलती है। और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। आते हैं मेन मुद्दे पे। और ये जो मॉडल पेपर है ये बी ए सेकेंड ईयर यानी कि बी ए द्वितीय वर्ष का है और सेमेस्टर आपका थर्ड है यानी कि तृतीय, ठीक है। सब्जेक्ट होम साइंस grah vigyan है और जो ये पेपर है ये प्रीवियस ईयर दो हज़ार तेईस और चौबीस का है, ठीक है। यानी कि जब भी जो रिसेंटली परीक्षाएं हुई इससे पहले उसी का पेपर है, ओके। और जो प्रश्न पत्र का नाम है वो है, यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है एडवांस न्यूट्रिशन एंड ह्यूमन, ठीक है, डेवलपमेंट। जितने भी क्वेश्चन होंगे वो advance nutrition and human development से जुड़े होंगे। और ऐसे ही दो घंटे का समय दिया जाएगा या फिर तीन घंटे का समय दिया जाएगा, यहाँ पर लिखा होगा। ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में दो ही घंटे का मिलता है समय, लेकिन कुछ में तीन का भी दे देते हैं। पचहत्तर का पूर्णांक ऐसे मिलेगा। सबसे पहले आपको अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे खंड आ में, ठीक है। और इन प्रश्नों का उत्तर देने से पहले कुछ दिशा निर्देश होती है, उनको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए आते हैं अति लघु उत्तरीय के पहला प्रश्न की ओर। अति लघु उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि विकास को परिभाषित कीजिए। तो विकास का मतलब यही हुआ, ध्यान से सुन लीजिएगा। तो एक लाइन में इसका आंसर लिख सकते हैं। विकास की परिभाषा अलग-अलग आप गूगल पे सर्च करेंगे तो मिलेंगे आपके बुक में, सीरीज में। लेकिन अगर एक लाइन में इसका उत्तर अगर आपको लिखना हो या फिर सिंपल शब्दों में समझना हो तो विकास का मतलब हो गया बढ़ना, ठीक है। बढ़ने की क्रिया और प्रक्रिया को विकास कहते हैं। वो इंसान का विकास हो सकता है और इंसान जो बिजनेस करता है उसका भी विकास हो सकता है, ठीक है। ठीक है, तो इस प्रकार इसका सिंपल सा आंसर लिखेंगे, बाकी आप अपने अनुसार भी तैयार कर सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको आज के इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन बताऊंगा जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। उत्तर नहीं बताएंगे, उत्तर वाली वीडियो हमारी बाद में आएगी। इस वीडियो से सिर्फ आपको तीन चार चीज़ों के बारे में जानकारी मिलेगी कि पेपर किस प्रकार का होता है, क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जाते हैं और कौन-कौन से क्वेश्चन जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं और ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चन जिस इस बार आएंगे उनके बारे में जानकारी देंगे, ठीक है। तो इसका आप उत्तर इस प्रकार लिख सकते हैं। आर डी आर डी एक जो स्वस्थ व्यक्ति होता है, ठीक है, वो पर डे जो भोजन करता है, एक स्वस्थ व्यक्ति जो आहार यानी कि खाना खाता है पर डे, उसमें उसकी औसत मात्रा को, पोषण के औसत मात्रा को, ठीक है, हम लोग आर डी कहते हैं, ठीक है। यानी कि एक स्वस्थ व्यक्ति के आहार या भोजन में पोषण के औसत मा-, औसत मात्रा को आर डी कहते हैं, बस, ठीक है। और आर डी का फुल फॉर्म जान लीजिए, तो आर से मतलब हो गया, ठीक है, आर का मतलब हो गया आपका रिकमेंडेड, ठीक है, और डी का मतलब हो गया डाइटरी, ठीक है, यानी डाइट जिसको बोलते हैं डाइटरी, और ए का मतलब हो गया अलाउंसेस, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका आंसर। उसके बाद महत्वपूर्ण प्रश्न है वाला, ध्यान रखेंगे, व्यक्तित्व का अर्थ बताइए, मतलब पर्सनालिटी, जैसे बोलते हैं कि पर्सनालिटी कैसी है आपकी, तो पर्सनालिटी में आपका बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी, बॉडी स्ट्रक्चर आ जाएगा, ड्रेसअप आ जाएगा, बिहेवियर आ जाएगा, आपका कैसे बोलचाल है, कैसे किसी के सामने पेश होते हैं। तो कुल मिला के पर्सनालिटी क्या है इसके बारे में लिखेंगे, ये भी हमेशा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है और फंसेगा फंसेगा, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि AIDS, A I D S, जिसको एड्स बीमारी होती है ना, आप लोग जानते भी होंगी, तो ये जो बीमारी है इससे संबंधित कई सारे क्वेश्चन आएंगे। एड्स क्यों हो जाता है, इसके लक्षण बताइए, इसके कारण बताइए, ठीक है, ऐसे प्रश्न हो सकते हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि एड्स का पूरा नाम लिखिए, ठीक है, तो एड्स का पूरा नाम सुन लीजिए, तो ध्यान से सुन लीजिएगा, एड्स का पूरा नाम होता है, ठीक है, जिसमें से ए से आ जाएगा, ध्यान से सुन लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ठीक है, एक्वायर्ड, ठीक है, और आई से इम्यूनोडे इम्यूनोडेफिशिएंसी और आपका एस से हो जाएगा सिंड्रोम, ठीक है, यानी कि फुल फॉर्म होता है एड्स का एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम, ठीक है, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, आएगा पक्का। अगला है कि संतुलित आहार को परिभाषित कीजिए, मतलब कि डिफाइन बैलेंस्ड डाइट, मतलब कि एक अच्छा आहार, अच्छा जो भोजन होता है उसकी परिभाषा लिखना है, जिसमें सभी पोषक तत्व इंक्लूड हो, उसको हम एक आहार मतलब कि संतुलित आहार कहेंगे, ठीक है, इस प्रकार लिख देंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, नोट कर लीजिए। अगला है कि कोलोस्ट्रॉम क्या है, ये भी क्वेश्चन हमेशा तो नहीं आता लेकिन कभी कभार आता है। लेकिन संतुलित आहार, एड्स, पर्सनालिटी, विकास, ये सब कॉमन क्वेश्चन जो कि हमेशा आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की मध्य बाल्यावस्था के विकासात्मक कार्य बताइए, मतलब कि जब मध्य बाल्यावस्था बाल्यावस्था आती है तो उस समय बॉडी में विकास होता है, तो उन विकासात्मक मतलब कि जब विकासात्मक के कार्य लिखना है, जब मध्य बाल्यावस्था में इंसान आ जाता है तो उसमें कुछ विकास होते हैं, तो विकास के कार्य लिखना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा तो नहीं आता लेकिन आ सकता है। अगला है कि आहार आयोजन क्या है, जो कि महत्वपूर्ण प्रश्न है कि व्हाट इज डाइट प्लान, एक हाई लेवल का क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा। अगला कि किशोरा अवस्था की विशेषताएं, मतलब किशोरा अवस्था की क्या क्वालिटियाँ, क्या विशेषताएं, क्या यूनिक, क्या मतलब उसमें विशेष दिखता है जब किशोरावस्था आती है, तो ये आपको लिखना है। अगला कि अनुपूरक आहार क्या है, ये क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो आप इग्नोर कर दीजिएगा। किशोरा अवस्था और ऊपर आहार आयोजन, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। और फिर अगला कोलेस्ट्रॉल कभी कभी आ जाता है, संतुलित आहार, एड्स, व्यक्तित्व, आरडीए, आरडीए कम आता है लेकिन कभी कदार आ जाता है, तो नोट जरूर कर लीजिएगा, विकास, ठीक है। तो ये सब हैं अति लघुत्तरीय की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, उस बार भी आएंगे, ठीक है। अब आ जाएंगे हम खंडबा की ओर, जहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे लघुत्तरीय क्वेश्चन, ठीक है। तो इसमें पूरी दिशा निर्देश दी गई है, कितने क्वेश्चन करना, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, आपको पढ़ लेना है, फिर आंसर की ओर बढ़ना है। तो लघु उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि संतुलित आहार के महत्व बताइए, मतलब कि एक परफेक्ट, एक बैलेंस्ड भोजन जो डाइट किया जाता है उसकी क्या उससे आपको क्या महत्व मिलता है, क्या इंपॉर्टेंस है उसके, ठीक है। ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, इसके बारे में आप लोग अगर एक सही तरीके से जो आंसर लिखा होता है बुक फ्रीज इंटरनेट पे, तो आप उस हिसाब से भी लिख सकते हैं, बाकी आप अपने शब्दों में बना बना के भी लिख सकते हैं, आपको पूरे नंबर दिए जाएंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न है, नोट कर लीजिएगा। जो जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ इनको तो ज़रूर नोट कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये सभी आपकी परीक्षा में आने ही वाले हैं और ये बार बार रिपीट भी हुए हैं, उसी हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। अगला क्वेश्चन कि माता पिता माता पिता के उत्तरदायित्व के बारे में बताइए, मतलब कि बहुत सारे माता पिता की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती हैं, ठीक है, उनके बारे में लिखना। हालांकि क्वेश्चन कॉमन है, जानना चाहिए, लेकिन हमेशा परीक्षा में रिपीट नहीं हुआ है, तो अगर आपके पास डेढ़ से दो महीने एग्जाम को है तो तैयार कर लीजिएगा, या यदि मान लीजिए पाँच ही छः दिन है एग्जाम को तो इस क्वेश्चन को इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि शैशवावस्था के दौरान किन पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। तो शैशवावस्था के दौरान बहुत सारे अलग अलग हमारे शरीर को ज़रूरत होती है पोषक तत्वों को, ठीक है, तो उनको आपको लिखना है जब ज़रूरत होती है शैशवावस्था के समय में, ठीक है। हालांकि हमेशा रिपीट नहीं होता है, लेकिन सत्तर परसेंट इंपॉर्टेंट है कि आ सकता है, ओके। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि विका व्यक्तित्व विकास को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में लिखिए, ठीक है। तो व्यक्तित्व को विकास मतलब कि पर्सनालिटी में इम्प्रूव करने वाले या फिर पर्सनालिटी डेवलपमेंट में बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो आ, समस्याएं बन के आती हैं और प्रभावित करती हैं, तो उन कारकों के नाम लिखना है, जो कि हमेशा क्वेश्चन नहीं आता है, लेकिन ध्यान रखेंगे सत्तर प्रतिशत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, सत्तर प्रतिशत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किशोरावस्था की समस्याओं के बारे में बताइए। तो किशोरावस्था में आने के बाद आ, समस्याएं कुछ देखने को मिलती हैं, लेकिन सेम टू सेम क्वेश्चन नहीं आएगा तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन किशोरावस्था से जुड़ा कोई ना कोई क्वेश्चन आएगा जरूर, एक दो, ठीक है, सेम टू सेम आने की उम्मीद कम है। अगला क्वेश्चन कि आहार आयोजन को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में लिखिए। तो आहार आयोजन अभी आपने ऊपर देखा था, कौन था, आहार योजना नहीं था, यहाँ पर क्वेश्चन था संतुलित आहार यानी कि बैलेंस्ड भोजन, और यहाँ पर है एक आहार आयोजन, ठीक है। तो ये क्वेश्चन दोनों सिमिलर हैं लेकिन इंपॉर्टेंट है, कोई ना कोई एक तो फंस जाएगा इनमें से, नोट कर लीजिएगा, चाहे ये आए चाहे ऊपर वाला आ जाए, बैलेंस्ड मतलब कि बैलेंस्ड डाइट आ जाए या फिर क्वेश्चन मील प्लानिंग, कुछ इनमें से कोनो में से मतलब कि एक फंस जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि वाया संधि में होने वाले शारीरिक तथा हार्मोन संबंधी परिवर्तनों के बारे में बताइए। आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो आपके पास समय है तो तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक वृद्ध व्यक्ति के लिए आहार आयोजन कीजिए। तो एक वृद्ध मतलब कि ओल्ड मैन जो है उसको किस प्रकार के आहार यानी कि भोजन की ज़रूरत रहती है, ये क्वेश्चन आ सकता है। या फिर क्वेश्चन हो सकता है कि एक वयस्क का भोजन यानी कि जो आहार आयोजन के बारे में लिखिए, या फिर एक बच्चा जो होता है, ठीक है, उसके बारे में क्वेश्चन हो सकता है कि एक शिशु के आहार आयोजन के बारे में बताइए। तो इन तीनों के बारे में आपको पढ़ लेना है, एक फंस जाएगा, ठीक है, वो चाहे ओल्ड एज पड़ जाए, चाहे ठीक है यंग वाला फंस जाए, यानी कि यानी कि वयस्क वाला है, फिर बच्चों का कोई ना कोई आ जाएगा, इनमें से आ जाएगा। क्वेश्चन हो सकता है कि आहार आयोजन बताइए एक वयस्क व्यक्ति के लिए, आहार आयोजन बताइए एक वृद्ध व्यक्ति के लिए, आहार आयोजन बताइए, ठीक है, एक शिशु के लिए यानी बच्चे के लिए। तो इनमें तीनों में से एक फंस जाएगा पक्का। उसके बाद आ जाएंगे खंडसा की ओर। यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन। दीर्घ उत्तरीय का प्रश्न का उत्तर देने से पहले यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश दी होती हैं, इनको पढ़ लेना है, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है, ठीक है। तो पहला प्रश्न है कि विशिष्ट अवस्थाओं में पोषण के महत्व को विस्तार पूर्वक समझाइए। तो ये क्वेश्चन इग्नोर कर दीजिएगा, बहुत कम आता है। अगला क्वेश्चन है कि प्रौढ़ावस्था में शैक्षिक तथा व्यावसायिक समायोजन के बारे में लिखिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हमेशा तो रिपीट नहीं हुआ, लेकिन आप लोगों के लिए सत्तर मतलब कि सत्तर प्रतिशत महत्वपूर्ण प्रश्न है, उम्मीद है कि फंस सकता है, ठीक है। हमेशा नहीं रिपीट हुआ लेकिन महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि एक गर्भवती महिला के लिए आवश्यक पोषक तत्वों को बताइए। गर्भवती महिला के लिए एक दिन में आहार तालिका बनाइए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार रिपीटेड है और इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है, तो नोट कर लीजिए। हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि प्रश्न फंस जाएगा, ठीक है, नोट कर लीजिए, ताकि बाद में मत बोलिएगा कि सर बताया नहीं, वरना हम इस प्रश्न का उत्तर तैयार कर लेते, तो हम बताए दे रहे हैं, तैयार कर लीजिए। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि सम, ठीक है, संवेदा संवेगात्मक विकास क्या है, संवेगात्मक विकास को कौन से कारक प्रभावित करते हैं। तो क्वेश्चन आया है, पिछले वर्षों में आया है, लेकिन हमेशा रिपीट नहीं हुआ, ठीक है। तो इसलिए हम लिखेंगे इसको फिफ्टी फिफ्टी वाले कटघरी में, मतलब पचास प्रतिशत उम्मीद है आ भी सकता है और पचास प्रतिशत उम्मीद है कि नहीं भी आ सकता, ठीक है। हमेशा नहीं आता लेकिन कभी-कभी आया है, तो इसलिए बोल रहा हूँ। तो ये पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर यहीं पर समाप्त होता है। जब भी आप पेपर देना जाएंगे तो आपको कुछ इसी प्रकार का क्वेश्चन पेपर आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिलेगा। मैं ये नहीं कहूँगा कि पूरा का पूरा ऐसा ही आएगा, पूरे के पूरे यही क्वेश्चन आएंगे, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि अगर इस मॉडल पेपर में जितने भी प्रश्न दिए गए हैं इन सभी का उत्तर अगर आप अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो पचहत्तर नंबर का जो पूर्णांक होता है इसमें से आप लोग आसानी से आसानी से बोल रहा हूँ कि तीस से चालीस नंबर ला सकते हैं, कम से कम तीस चालीस नंबर की बात कर रहा हूँ। बाकी आप सभी प्रश्नों का उत्तर गूगल से, गूगल पे पढ़ लीजिएगा, यानी कि इंटरनेट पे सर्च करके पढ़ लीजिएगा, वहाँ पर मिल जाएगा। वरना हमारी जल्द ही क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो आने वाली है, उसमें इन सभी का उत्तर मिलेगा। और साथ साथ में मैं आपको एक और बात बता दे रहा हूँ कि क्वेश्चन बैंक सीरीज या फिर जो भी आपकी यूनिवर्सिटी में चलती है, जब भी पेपर होने वाले होंगे तो उसको खरीदिएगा ज़रूर, ठीक है। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि सभी सब्जेक्ट की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।